दोस्तों, Smile Family's में आपका स्वागत है। महिलाओं के हाथों में है तरक्की का रास्ता। ऐसे में उनके हाथों से ली गई एक चीज बाहर जाते समय खाने पर विजय प्राप्त होती है, मिलती है कामयाबी। दोस्तों, कहा जाता है कि किसी भी व्यक्ति के सफल होने में एक औरत का हाथ होता है। आपको बता दें, महिलाओं को लक्ष्मी का रूप माना जाता है। ऐसे में जो व्यक्ति इनके हाथों से बनी एक चीज खा लेता है और बाहर चला जाता है तो कामयाबी तुरंत हासिल होती है। वहीं राजा महाराजा भी यही चीज खाया करते थे विजय प्राप्त करने के लिए। इस उपाय से बड़ी से बड़ी दुर्घटना भी टल जाती है। यहां तक कि मैं भी जब बाहर जाता हूं तो अपनी माँ या बहन के हाथों से बनी इस चीज को जरूर खाकर बाहर निकलता हूं। आप भी ये उपाय अवश्य करें। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन मीठा गुड़, नंबर टू मीठी खीर, नंबर थ्री दही शक्कर, नंबर फोर मीठी रोटी, नंबर फाइव मीठा शरबत। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, अगर आपके घर में कोई भी महिला क्यों न हो, फिर चाहे वो आपकी बहन हो या माँ हो, बेटी हो या पत्नी ही क्यों न हो, इनके हाथों से बनी हुई ये चीजें कहीं बाहर जाएं तो खाकर अवश्य निकले, कामयाबी मिलेगी, दुर्घटना टल जाती है। यहां तक कि अगर आपके ऊपर किसी का बुरा साया है तो वो भी थर थर कांपता है और दूर से ही भाग जाता है। यहां तक कि बड़े से बड़े महाराजा भी युद्ध करने से पहले यही मीठे पदार्थ महिला द्वारा ग्रहण करते थे और विजय प्राप्त किया करते थे। इसीलिए आप कभी भी अच्छे कार्य के लिए बाहर निकले तो ये मीठे पकवान अवश्य खाएं, कामयाबी तुरंत मिलती है। लेकिन याद रहे, घर में घुसने से पहले आप भी कोई ना कोई मीठा पकवान अवश्य लेकर चलें, ये भी कामयाब होने की निशानी है। तो दोस्तों, धन्यवाद।